taxheal डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर मैं CA SATBIR SINGH आपका स्वागत करता हूं। रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही हम कोई नया अपडेट डालें आपके पास इमीडिएटली यह अपडेट पहुंच जाए। अब आप GSTR 2A को एक्सेल में भी डाउनलोड कर सकते हैं। GSTR 2A एक ड्राफ्ट स्टेटमेंट है, यानी कि जो भी इनवर्ड सप्लाई आपके सप्लायर ने आपको की है उनकी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। GSTR 2A में जैसे ही GSTR 1 की डिटेल जो सप्लायर है वो अपलोड कर देता है, यानी कि अपनी इनवाइसेस, उसके बाद GSTR 2A आपको दिखाई दे देता है और आप ये चेक कर सकते हैं कि आपके सप्लायर ने कौन-कौन सा जो माल है वो आपको सप्लाई किया है। इस प्रकार आप GSTR 2A के बेस पर अपने गुड्स और सर्विसेज पर अपने इनपुट टैक्स क्रेडिट को भी चेक कर सकते हैं कि क्या वो सही से रिफ्लेक्ट हो रहा है। इसके लिए सबसे पहले आपको G S T dot G O V dot in पर जाना है, वहाँ पे आपको लॉगिन करना है। इसके बाद आपको रिटर्न डैशबोर्ड पर क्लिक करना है, या फिर आप सर्विसेज टैब में जाएंगे, रिटर्न्स में जाएंगे और रिटर्न डैशबोर्ड पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद जिस पीरियड के लिए आप GSTR 2A को डाउनलोड करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपको सर्च बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको GSTR 2A का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे डाउनलोड बटन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके पास दो ऑप्शन आएंगे कि या तो आप जेसन फाइल में डाउनलोड कर सकते हैं GSTR 2A को, या फिर एक्सेल फाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको मैसेज दिखाई देगा कि आपकी जो रिक्वेस्ट है उसे एक्सेप्ट कर लिया गया है, आपको 20 मिनट तक वेट करना है। 20 मिनट के बाद आपको दोबारा से रिटर्न डैशबोर्ड में जाना है। उसके बाद आप फिर से अपना जो पीरियड था उसे सिलेक्ट करेंगे और सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप फिर से यहाँ पे GSTR 2A के जो टेबल है उसमें जाएंगे और डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप generate Excel file to download button पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने मैसेज आ जाएगा और यहाँ पे जो फाइल आपने पहले रिक्वेस्ट डाली थी वो यहाँ पे आपके पास अवेलेबल हो जाएगी। आपको इसे क्लिक करना है और अपने जो डेस्कटॉप है वहाँ पे आप इसे सेव कर सकते हैं। आपने जो फाइल डाउनलोड की है वो जिप फॉर्मेट में होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक करना है। इस प्रकार आप देखेंगे कि यहाँ पे जो एक्सेल फाइल है वो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो गई है। उसके बाद जब आप अपनी एक्सेल शीट को ओपन करेंगे तो यहाँ पे नीचे टैब आ जाएंगे, business to business, business to business amendment जो की हुई है, क्रेडिट डेबिट नोट जो रेज हुए हैं, क्रेडिट डेबिट नोट जिनमें कि अमेंडमेंट हुई है। आप इस फाइल को चेक कर सकते हैं।
आज की gst की न्यूज़ आपकी आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी gst की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ। यदि आप gst से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स अपनी ईमेल आईडी पर मंगवाना चाहते हैं तो आप हमारे न्यूज़लेटर को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक इस gst news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप हमारे प्रीवियस gst news को सुनना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को रेफर कर सकते हैं।